नमस्कार, स्वागत है आप सभी का NMF News पर। मैं हूं आपके साथ रोहित। और जिस तरीके से exit poll आए हैं उसके नतीजे ये कह रहे हैं कि bjp 400 सीटों के साथ सरकार बनाने जा रही है और अब 4 जून पर सबकी नजरें टिकी हुई होंगी। और इससे सबसे बड़ा सदमा अगर किसी को लगा है तो वो है आम आदमी पार्टी के प्रमुख अरविंद kejriwal को। आपको याद होगा कि kejriwal को जब जेल भेजा गया था कथित शराब घोटाले में, तो उसके बाद जब वो 50 दिन बाद बाहर निकले तो उनकी जुबान पे केवल एक ही बात थी कि आप लोग मुझे वोट दीजिए, इंडिया गठबंधन को जिताइए ताकि मैं 2 जून को जेल ना जाऊं। लेकिन इसके लिए अरविंद kejriwal ने पूरा दम लगा दिया। वो Supreme Court गए, उनकी याचिका खारिज कर दी गई, वो लोअर court गए, उनकी याचिका खारिज कर दी गई। और अब आखिरकार exit poll कह रहे हैं कि bjp की बहुमत के साथ सरकार आ रही है और kejriwal को इससे सबसे बड़ा सदमा लगेगा, क्योंकि जो kejriwal जनता से कह रहे थे कि आप लोग हमें जिताइए ताकि मुझे 2 जून को जेल वापस ना जाना पड़े, सरेंडर ना करना पड़े, अब उन kejriwal को court के आदेश के बाद सरेंडर तो करना ही पड़ेगा। लेकिन इसी बीच kejriwal को सदमा देने के लिए exit poll भी आ गए कि exit poll में कहीं पर भी इंडिया गठबंधन नहीं दिख रहा है और आम आदमी पार्टी का तो सुपड़ा साफ है। दिल्ली में सात की सातों सीट गंवा रही है, एक सीट पर थोड़ा बहुत कांटे की टक्कर दिखाई दे रही है। पंजाब में भी यही हाल है जहां पर उनकी सरकार है। बाकी देश के अलग अलग हिस्सों पर जहां पर उन्हें इंडिया गठबंधन के तहत सीटें मिली थी वहां पर भी कुछ भी प्रदर्शन आम आदमी पार्टी नहीं कर पा रही है। मतलब kejriwal एक तरफ स्वाति Maliwal मारपीट मामले में फंसे हुए हैं, एक तरफ कथित शराब घोटाले में उन पर लगातार जांच चल रही है, फिर से तिहाड़ जाना है 2 जून को, और अब उनको तीसरा सदमा लगा है कि exit poll से कि bjp की सरकार प्रचंड बहुमत के साथ फिर से आ रही है और यह बहुत बड़ा सदमा है। आपको याद होगा कि किस तरीके से kejriwal लगातार यह कहते रहे कि हमने विधानसभा में दिल्ली में प्रचंड बहुमत के साथ अपनी सत्ता हासिल की, सड़सठ सीटें हमारे पास हैं, 60 सीटें हमारे पास हैं और हम अब की लोकसभा चुनाव में भी कमाल का प्रदर्शन करेंगे और सब सीटों पर हरा देंगे। 3 सीटें उनके खाते में, 4 सीटें आई दिल्ली की और वहां पर भी वो कुछ भी नहीं कर पा रहे हैं। जी हां, अरविंद kejriwal का कोई भी कैंडिडेट जीतता हुआ नहीं दिख रहा है। अगर दिल्ली में कहीं कांटे की टक्कर है तो वो केवल और केवल एक सीट पर है, वो भी इंडिया गठबंधन में congress को जो सीट मिली है उसके तहत। यानी kejriwal के दिन बहुत बुरे चल रहे हैं। स्वाति Maliwal माम, <clears throat> स्वाति Maliwal मामला आपको पता होगा किस तरीके से उनके पूर्व पीए ने राज्यसभा सांसद स्वाति Maliwal से सीएम आवास में मारपीट की, उनके ऊपर लात घूसे बरसाए गए और फिर Maliwal ने लगातार बयान दिया, बताया किस तरीके से उन पर अत्याचार हुआ, राज्यसभा सीट छोड़ने के लिए दबाव बनाया गया। फिर स्वाति Maliwal ने कहा कि कुछ भी हो जाए ये मेरी पार्टी है, मैं राज्यसभा नहीं छोड़ूंगी। दूसरी तरफ कथित शराब घोटाले में kejriwal को किंगपिन बता दिया गया और अब kejriwal को यह सदमा exit poll दे रहे हैं कि आम आदमी पार्टी आम ही प्रदर्शन कर रही है, कुछ खास प्रदर्शन उनका लोकसभा चुनाव में exit poll में नहीं रहा। एक बार exit poll के कुछ अगर आंकड़े बताएं तो अधिकतर exit poll 400 पार bjp को दे रहे हैं, प्लस माइनस 10-15 सीटें आसपास दिखाई जा रही हैं। टुडेज चाणक्य पर अगर नजर डालें तो 400 पार कर दिया है उन्होंने, 107 सीटें इंडिया गठबंधन को दी जा रही हैं और अन्य के खाते में 36-37 सीटें टुडेज चाणक्य दे रहा है। यही हाल और भी exit poll के हैं, वो चाहे आज तक का हो, AAP का हो या फिर सी वोटर का कोई भी सर्वे हो, हर जगह bjp सरकार बनाती हुई नजर आ रही है और तीसरी बार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बनते हुए नजर आ रहे हैं। kejriwal जब से छूटे उन्होंने कहा कि तानाशाही वाली सरकार से लड़ना है, तानाशाही वाली सरकार को उखाड़ फेंकना है, नरेंद्र मोदी ईडी सीबीआई का गलत इस्तेमाल कर रहे हैं और उनके खिलाफ मेरी ये लड़ाई है, इसीलिए मैं मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा नहीं दे रहा हूं और अब की पीएम पद से भी उनको हटा दूंगा। लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ exit poll के मुताबिक और जनता में इंडिया गठबंधन ने पैठ नहीं बनाई है। किसी भी राज्य में ऐसा नहीं दिख रहा है जहां पर इंडिया गठबंधन बहुत अच्छा प्रदर्शन कर रहा हो और kejriwal की मुसीबतें लगातार फिर बढ़ रही हैं। अब देखना होगा कि kejriwal आगे क्या कुछ बयान देते हैं exit poll पर और फिर 4 जून को जब नतीजे आते हैं तब। फिलहाल अभी exit poll के मुताबिक मैंने आपको चीजें बताई हैं। 4 जून के लिए आप NMF News पर बने रहिएगा, यहां पर हर अपडेट मिलती रहेगी और इसी तरीके से आप यहां पर NMF News पर देखेंगे कौन कहां पर जीता, कौन कहां पर हारा। फिलहाल के लिए बस इतना ही और kejriwal की मुसीबतें जिस तरीके से बढ़ रही हैं उस पर आपकी राय क्या है कमेंट में जरूर बताइएगा और बने रहिएगा हमारे साथ। नमस्कार।